नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी को बता दें कि 33 कोटि देवी देवताओं ने दे दिए हैं भारी संकेत। अब आपके जीवन काल में आने वाले 10 दिनों के अंदर एक लंबी छलांग लगाएगा। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि अब आपका धैर्य का बांध भर चुका है। जीवन काल में अब खुशियां आने वाली है। जी हाँ दोस्तों, अब हो जाएं तैयार जीवन काल में आनंद लेने के लिए। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि यह बात जानते हैं कि ईश्वर के घर देर होता है लेकिन अंधेर नहीं होता। जी हाँ दोस्तों, वह अपने भक्तों के ऊपर हमेशा नजर रखते हैं। जी हाँ दोस्तों, और यह समय आपकी बारी आ चुका है। भगवान शनिदेव और भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से अब आने वाले 10 दिनों के अंदर जो चमत्कार आपको देखने को मिलेगा दोस्तों, यकीन मानिए कि आपके होश उड़ जाएंगे। साथ ही दोस्तों, यह घटना आप सुनेंगे तो दोस्तों आप सभी के आंसू नहीं रुकेंगे, पूरे परिवार खुशियों में झूम उठेगा। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि दोस्तों जीवन काल में धैर्य रखना तो कोई आपसे सीखे, चाहे कोई भी परिस्थिति हो, जितने भी संकट समस्या आए, आपने कभी भी अपने मन में लालच नहीं आने दिया। जी हाँ दोस्तों, और हर मुश्किल परिस्थितियों में भी आप जैसे तैसे करके अपना जीवन यापन किए हैं, लेकिन दोस्तों कोई गलत रास्ते पर आपने अपना कदम नहीं रखा। जी हाँ दोस्तों, और यही धैर्य है, यही सब्र है जिसका फल आपको यह समय 33 कोटि देवी देवताओं ने देने वाले हैं। भगवान महाकाल और भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से आने वाले 10 दिनों के अंदर आप सभी के जीवन काल में बहुत ही महत्वपूर्ण बदलाव होंगे, जिन्हें दोस्तों जो जो सपने आप सोच के रखे थे दोस्तों वे सभी सपने यह समय आपके पूरा होने वाले हैं। परंतु दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि यह समय आपको कुछ बातों को ध्यान रखना होगा, कुछ काम को करने से बचने होंगे। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि यह समय आपके लिए बहुत ही शुभ घड़ी है, बहुत ही अच्छे मौके हैं जिनमें आपको बहुत सारा लाभ होगा। लेकिन दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि जो लोग जो हैं दोस्तों आपके जो शत्रु आपके लिए पिछले समय मुसीबत बन के खड़े हैं दोस्तों, उनसे आपको तो बचना ही होगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों भगवान भोलेनाथ कहते हैं कि जो खुद की रक्षा करता है हम उसकी रक्षा करते हैं। दोस्तों सब कुछ दूसरे के ऊपर कभी भी मत छोड़ना चाहिए और आपको अपने कर्तव्य को हमेशा निभाना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, इसलिए दोस्तों आपको बता दें कि यह समय आपको कुछ कार्यों को भी करने से बचने होंगे। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों इस समय वीडियो को बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों इनमें आप सभी महत्वपूर्ण जानकारी को भी जानेंगे कि यह समय आपको किन किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी। और भगवान महाकाल और शनिदेव के आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे। तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो भी व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय महाकाल, जय शनिदेव लिखेंगे। दोस्तों महाकाल और शनिदेव का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा, तो दोस्तों जरूर लिखें। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं श्री कृष्ण जी के अच्छे ज्ञान से, एक अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति महसूस होगी और यह ज्ञान आपको आगे की तरक्की की ओर ले जाएगा। कि एक बार की कथा है, देवऋषि नारद और ऋषि अंगारा कहीं जा रहे थे। रास्ते में उसकी नज़र एक मिठाई की दुकान पर पड़ी। दुकान के नज़दीक ही जूठी पत्तलों का ढेर लगा हुआ था। उस जूठन को खाने के लिए जैसे ही एक कुत्ता आता है, वैसे ही उस दुकान का मालिक उसको जोर से डंडा मारता है। डंडे की मार खाकर कुत्ता चीखता हुआ वहां से चला जाता है। ये दृश्य देखकर देवऋषि को हंसी आ गई। ऋषि अंगारा ने उस हंसी का कारण पूछा। नारद बोले, हे ऋषिवर, यह दुकान पहले एक कंजूस व्यक्ति की थी। अपनी जिंदगी में उसने बहुत सारा पैसा इकट्ठा किया और इस जन्म में वो कुत्ता बनकर पैदा हुआ और वह दुकान मालिक उसी का पुत्र है। देखो, जिसके लिए उसने बेशुमार धन इकट्ठा किया, आज उसी के हाथों से उसे जूठा भोजन भी मिल नहीं मिल सका। कर्मफल के इस खेल को देखकर मुझे हंसी आ गई। मनुष्य को अपने शुभ और अशुभ कर्मों का फल जरूर मिलता है, बेशक इसलिए उसे जन्मों जन्मों का यात्रा क्यों न करनी पड़े। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं, श्री कृष्ण जी के अच्छे ज्ञान से सहमत हैं, तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि 33 कोटि देवी देवताओं ने अब आपके जीवन में, पारिवारिक जीवन में, प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या खुशखबरियां देने वाले हैं, क्या-क्या चमत्कार करने वाले हैं। बात करते हैं पूरे विस्तार से। दोस्तों इसमें गृहस्थी आपके लिए बहुत ही प्रबल बनी हुई है। आप कड़ी मेहनत व परिश्रम से वह सब कुछ हासिल करेंगे जिसकी आपने तमन्ना रखी थी। सफलता और भाग्य उन्नति के रास्ते भी प्रबल हो रहे हैं। युवा वर्ग को भी कोई उपलब्धि हासिल करने से तनाव मुक्त महसूस करेंगे। समय की गति आपके पक्ष में है, इसका सदुपयोग करना आपकी योग्यता पर भी निर्भर करता है। मुश्किल से मुश्किल सवाल का भी जवाब आसानी से प्राप्त हो सकता है। दोस्तों के साथ सुखनामा समय व्यतीत भी होगा। दोस्तों इन दिनों में आपको कुछ सावधानियां रखने की जरूरत है और कुछ चुनौतीपूर्ण रहेंगे। मन में कुछ बेचैनी, अपना उदासी जैसी स्थिति रहेगी। सकारात्मकता गतिविधियों में खुद को व्यस्त रखें, अपने गुस्से को कंट्रोल में रखें तथा फिजूल खर्ची पर भी नियंत्रण रखें। इस समय हाथ से पैसे आते आते कहीं अटक भी सकते हैं। किसी भी अपरिचित व्यक्ति के साथ दूरी बनाकर रखें। आप किसी साजिश या षड्यंत्र का शिकार हो सकते हैं। रोजमर्रा के उपयोग की वस्तुएं खराब होने से सुधार कार्यों में पैसा खर्च होगा, परंतु घर में खराब चीजें नहीं रखनी चाहिए। दोस्तों आपके कार्य क्षेत्र में कुछ कड़े और जरूरी फैसले लेंगे।
जिससे लंबित पड़े काम शीघ्रता निपट जाएंगे, जिसका फल आपको भविष्य में प्राप्त होगा। नौकरी पेशा लोगों से अधिकारी उनके काम से पूरी तरह संतुष्ट रहेंगे। कि पारिवारिक जीवन में भी सदस्यों के बीच सामंजस्यपूर्ण तालमेल रहेगा। किसी विपरीत लिंगी मित्र से मेलजोल आपकी छवि को खराब कर सकता है, इसलिए इससे सावधान रहें। अत्यधिक व्यस्तता और कारोबार का असर स्वास्थ्य पर पड़ सकता है। कुछ समय अपने आराम के लिए भी समय व्यतीत करें। व्यवसाय संबंधी किसी भी निवेश फंड आदि मामले में सावधानी रखें तो बेहतर रहेगा। हालांकि आप अपने आत्मविश्वास से हर समस्या का हल खोज ही लेंगे। किसी भी कागजी दस्तावेज पर बिना पढ़े हस्ताक्षर ना करें, वरना लेने के देने पड़ सकते हैं। घर तथा व्यवसाय के मध्य आप बेहतर तालमेल स्थापित कर रखेंगे। प्रेम संबंध भी मधुर रहेंगे। अत्यधिक मेहनत की वजह से थकान और कमजोरी महसूस होगी। समय समय पर अपना उचित आराम भी लेते रहें। दोस्तों, चल रहे संपत्ति विवाद किसी के मदद से हल हो जाएंगे, जिसके मन में संतोष व्यस्त रहेगा। आर्थिक स्थितियां पहले से बेहतर बनेगी। घर में कोई धार्मिक कार्यक्रम भी आयोजन हो सकता है। इस समय अनावश्यक गतिविधियों में ही दिन का अधिकतम समय व्यतीत हो जाएगा, जिसकी वजह से अपने और अपने परिवार के लिए समय नहीं निकाल पाएंगे। वाहन आदि को लेकर कोई बड़ा खर्चा भी सामने आएगा। किसी नजदीकी मित्र को पैसा उधार देना पड़ सकता है। व्यावसायिक प्रतिद्वंद्वी परास्त होंगे। किसी राजनेता या अधिकारी से आपकी मुलाकात आपके भाग्य को बल प्रदान करेगी, जिसका फायदा आपको व्यवसाय में होगा।
दोस्तों, आप इन दिनों में महावीर बजरंग बली को सच्चे मन से पूजा पाठ करें, आपको व्यवसाय में कुछ शुभ समाचार मिलने को देखने को मिलेंगे।
नौकरी पेशा व्यक्तियों के लिए सकारात्मकता, परिवर्तन व दबाव का स्थितियां और उचित योग बने हुए हैं। परिवार के शॉपिंग व मनोरंजन संबंधी कार्य में समय व्यतीत होगा। परिवार के व्यक्तियों का एक साथ समय व्यतीत करना माहौल को सुखनामा बनाकर रखेगा।
उसके लव लाइफ के बारे में बात करें तो पति पत्नी के बीच सुखद संबंध रहेंगे और प्रेम संबंधों को सीमित और मर्यादित रखें।
प्रेम और रोमांस में भी सफलता मिलेगी। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो मौसमी बीमारियां परेशान करेगी। पेट संबंधी कोई समस्या रह सकती है। कुछ समय से चले स्वास्थ्य संबंधी परेशानी में सुधार आएगा और आप अपने आप को स्वस्थ महसूस करेंगे। दोस्तों, आप बात कर लेते हैं आपके उपाय के बारे में।
दोस्तों, मंगलवार के दिन सुबह स्नान आदि करने के बाद किसी पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दिया जलाएं। इसके बाद पूर्व दिशा की ओर मुख करके तुलसी की माला से राम नाम का जाप करें। याद रखें, कम से कम ग्यारह माला जाप अवश्य होना चाहिए। इस उपाय से आपके घर पर हनुमान जी की सदैव कृपा बनी रहेगी। चलो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग गुलाबी है और भाग्यशाली अंक छः है।
दोस्तों, महाकाल का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महाकाल जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।